नमस्कार, आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं नाभि पूरण यानी नाभि में तेल लगाने के फायदों के बारे में। आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि नाभि पूरण को किस तरीके से किया जाता है, इसके क्या-क्या फायदे होते हैं, कि लोगों को इसे करना चाहिए, और अंत में हम ये भी जानेंगे कि कौन से ऐसे लोग हैं जिनको नाभि पूरण नहीं करना चाहिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। नाभि पूरण एक आयुर्वेदिक विधि है जिसके अंदर हमारी नाभि में ऑयल यानी तेल डाला जाता है और ये माना जाता है कि इससे हमारी सेहत इंप्रूव होती है। लेकिन सवाल आता है कि आखिर नाभि में तेल डालने से किसी इंसान की सेहत भला कैसे इंप्रूव हो सकती है। दोस्तों, ayurveda के अनुसार हमारा जो नाभि होता है ये पूरे शरीर के एनर्जी का केंद्र होता है। हमारी नाभि करीब बहत्तर हजार नाड़ियों को आपस में जोड़ता है और शरीर के अलग-अलग जो सिस्टम्स होते हैं उनको आपस में तालमेल बनाने में मदद करता है। इसके साथ-साथ हमारी जो नाभि है ये हमारी प्राण शक्ति को भी बैलेंस रखती है। प्राण शक्ति वो होती है जिससे हमारी बॉडी के अंदर हीलिंग करने का काम करती है और जितनी भी बेसिक फंक्शन हमारी बॉडी करती है वो इस प्राण शक्ति की वजह से ही करती है। हम जो जीवित हैं इस प्राण शक्ति की वजह से ही जीवित हैं। तो जब इतनी महत्वपूर्ण चीजें हमारी नाभि करती है और अगर इसमें तेल डालेंगे, इसकी मसाज करेंगे, तो ayurveda के अनुसार हमारी जो सेहत है वो इम्प्रूव होनी शुरू हो जाएगी। दोस्तों, नाभि पूरण के बारे में ये बातें जो मैंने आपको अभी बताई हैं ये बहुत ही आसान भाषा में मैंने आपको समझाने की कोशिश की है ताकि आपकी समझ में आ जाए। मुझे उम्मीद है कि आपको ये समझ में आ गई होगी। अब आइए बात करते हैं कि नाभि पूरण अगर आप करते हैं तो उससे आपको कौन-कौन से फायदे मिलते हैं और कौन से ऐसे लोग हैं जिनको इसको करना चाहिए। नाभि में तेल लगाने का सबसे पहला फायदा जो होता है, इससे हमारे शरीर के अंदर जो जठराग्नि होती है, जिसे हम डाइजेस्टिव फायर कहते हैं, वो बैलेंस होती है। जठराग्नि ayurveda के अनुसार एक ऐसी चीज है जो हमारे खाने को पचाने का काम करती है। अगर ये अग्नि नहीं होगी तो हमारा खाना हजम नहीं होगा। तो ऐसे लोग जिनके अंदर गैस, एसिडिटी या ब्लोटिंग की शिकायत रहती है, इनडाइजेशन की शिकायत रहती है, ऐसे लोगों को नाभि में तेल लगाना चाहिए। दूसरा फायदा मिलता है स्ट्रेस रिलीफ करने के लिए। नाभि में तेल लगाने से आपका नर्वस सिस्टम रिलैक्स होता है और इसकी वजह से आपको स्ट्रेस, एंजाइटी और इंसोमेनिया जैसी प्रॉब्लम को ठीक करने में मदद मिलती है। तो ऐसे लोग जिनके अंदर ये सारी समस्या पाई जाती हैं, जो ज्यादा स्ट्रेस में रहते हैं, जिनको नींद ठीक से नहीं आती है या एंजाइटी की शिकायत रहती है, ऐसे लोगों को भी अपनी नाभि के अंदर तेल जरूर लगाना चाहिए। तीसरा फायदा मिलता है नाभि में तेल लगाने से आपकी इम्यूनिटी बढ़ती है। अगर आप बार-बार मौसम बदलने की वजह से बीमार हो जाते हैं या अलग-अलग बीमारियां आपको जल्दी-जल्दी घेर लेती हैं, तो ऐसे केस में आपको नाभि में तेल लगाना चाहिए। चौथा फायदा मिलता है शरीर के अंदर हार्मोनल इम्बैलेंस को दूर करने के लिए। अगर किसी कारण से आपकी बॉडी के अंदर हार्मोनल इम्बैलेंस हो गया है तो नाभि में तेल लगाने से आप इसको बैलेंस कर सकते हैं।
उदाहरण के लिए महिलाओं के अंदर बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम्स होती हैं जो कि हार्मोनल इम्बैलेंस से पैदा होती हैं, जैसे कि पीरियड्स के दौरान दर्द होना या फिर पीरियड्स का टाइम से नहीं होना, कभी जल्दी हो जाना, कभी ज्यादा हो जाना, कभी कम हो जाना। इस तरह की जो समस्या होती है ये हार्मोनल इम्बैलेंस से होती है। तो अगर ऐसी महिलाएं अपनी नाभि के अंदर तेल लगाना शुरू कर देती हैं तो उसकी वजह से ये हार्मोनल इम्बैलेंस ठीक होने लगता है और इन सभी समस्याओं में आपको काफी ज्यादा आराम मिलता है। दोस्तों, नाभि पूरण का पांचवा फायदा मिलता है आपकी स्किन के लिए। नाभि पूरण करने से यानी nabhi me tel लगाने से आपकी स्किन health इंप्रूव होती है। स्किन के अंदर जो फाइन लाइंस, रिंकल्स, झुर्रियां वगैरह पड़ जाती हैं वो दूर होने लगती हैं। स्किन का कॉम्प्लेक्शन भी इंप्रूव होता है या फिर स्किन अगर बहुत ज्यादा ड्राई हो गई है तो वो ड्राइनेस कम होती है। जिन लोगों के होंठ ज्यादा फटते हैं ऐसे लोगों को भी nabhi me tel लगाने से काफी ज्यादा फायदा मिल सकता है। नाभि पूरण का छठा फायदा आपको मिलता है दर्दों को दूर करने के लिए। अगर आपको क्रोनिक पेन की शिकायत रहती है, चाहे वो पेन किसी भी तरीके का हो, चाहे आपकी हड्डियों में हो, जोड़ों में हो, कमर में हो, कंधे में हो, पेट में दर्द हो या फिर पीरियड्स के दौरान महिलाओं के पेट में दर्द होता है, इस तरह का दर्द आपको रहता है तो इन सभी समस्याओं में आपको नाभि पूरण करने से काफी ज्यादा फायदा मिलेगा। तो आप कह सकते हैं कि सर से लेके पांव तक हर एक सिस्टम के लिए नाभि पूरण करने से कुछ ना कुछ फायदा आपको जरूर मिलता है। अगर आप अपनी health को मेंटेन रखना चाहते हैं, अगर अपनी बॉडी के अंदर प्राण शक्ति को मजबूत करना चाहते हैं, अपनी हीलिंग पावर को बढ़ाना चाहते हैं, तो आपको नाभि पूरण जरूर करना चाहिए। अब सवाल आता है कि नाभि पूरण के लिए आपको कौन सा तेल इस्तेमाल करना चाहिए। तो दोस्तों, तेल का चुनाव डिपेंड करता है कि आपकी बॉडी की प्रकृति कैसी है। अगर आपकी बॉडी की प्रकृति वात है तो उस केस में आपको तिल का तेल या फिर बादाम का तेल इस्तेमाल करना चाहिए। वात प्रकृति के जो लोग होते हैं इनकी स्किन बहुत ज्यादा ड्राई रहती है। ऐसे लोगों के अंदर एंजाइटी, डिप्रेशन और घबराहट की शिकायत अक्सर रहती है। एक तरह की बेचैनी उनके दिल में हर समय रहती है और ऐसे लोगों के अंदर डाइजेस्टिव प्रॉब्लम्स भी अक्सर देखी जाती हैं। कब्ज की शिकायत वात प्रकृति के लोगों के अंदर बहुत कॉमनली देखा जाता है। इसके अलावा अगर आपकी प्रकृति पित्त है तो उस केस में आपको नारियल का तेल इस्तेमाल करना चाहिए या फिर देसी घी का इस्तेमाल करना चाहिए। पित्त प्रकृति के जो लोग होते हैं इनका मिजाज बहुत ज्यादा गर्म होता है। ऐसे लोगों के अंदर स्किन में रैशेस बहुत ज्यादा होती हैं, दाने बहुत ज्यादा निकलते हैं, एलर्जी बहुत ज्यादा होती है। ऐसे लोगों के अंदर एसिडिटी भी बहुत ज्यादा होती है और ऐसे लोगों के अंदर गुस्सा भी बहुत ज्यादा आता है। इसके अलावा अगर आपकी प्रकृति कफ है यानी आपके अंदर कफ दोष ज्यादा है तो इसमें आपको sunflower oil या फिर mustard oil यानी सरसों का तेल भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। जिन लोगों की प्रकृति कफ होती है ऐसे लोगों के अंदर बलगम ज्यादा बनता है। ऐसे लोगों के अंदर सुस्ती बहुत ज्यादा रहती है। ऐसे लोगों के अंदर डाइजेशन वीक होता है। दोस्तों, अब बात करते हैं कि नाभि पूरण आपको किस तरीके से करना चाहिए। नाभि पूरण करने के लिए सबसे पहले आपको जो भी तेल आपने लिया है उसको गर्म करना होता है। ध्यान रखिएगा कि तेल को कभी भी आपको डायरेक्टली आग के ऊपर इसको गर्म नहीं करना है। इसका सही तरीका यह है कि सबसे पहले आपको एक बर्तन के अंदर पानी को खौलाना है, यानी बॉयल करना है, और जो बोतल आपकी है तेल की या फिर जो भी बर्तन है तेल का, उसको इस पानी के अंदर आपको डालना है और उस तरीके से इनडायरेक्टली इसको गर्म करना है। गर्म करने के बाद आपको एक जगह पर फ्लैट सरफेस मतलब समतल जगह के ऊपर आराम से लेट जाना है और उसके बाद अपनी नाभि के अंदर ये जो गर्म तेल है उसको आपको डालना है। तेल डालने के बाद अपने इंडेक्स फिंगर की मदद से आपकी नाभि के ऊपर बीच की तरफ से बाहर की तरफ सर्कुलर मोशन में आना है। क्लॉकवाइज आपको मूवमेंट करना है और धीरे-धीरे अपने सर्कल को बढ़ाते चले जाना है। यानी आप शुरू में बीच से स्टार्ट करेंगे और फिर धीरे-धीरे उसको बड़ा करते जाएंगे। नाभि के आसपास का जो पार्ट है वहां पर भी आप इस तरीके से सर्कुलर मोशन में मसाज करते रहेंगे। लगभग 5 से 10 मिनट तक आपको इस तरीके से मसाज करना है और उसके बाद 10 से 15 मिनट के लिए इसको आपको छोड़ देना है ऑब्जर्व होने के लिए। 10 से 15 मिनट के बाद आप एक टिश्यू पेपर की मदद से ऑयल को साफ कर दीजिए और इसके बाद आप आराम से जो भी करना चाहें वो कर सकते हैं। आपको नाभि पूरण दिन में एक बार बस करना होता है। नाभि पूरण करने का जो सही समय होता है वह है सुबह में या फिर रात को सोते समय। दोस्तों, अब बात करते हैं कि कौन से ऐसे लोग हैं जिनको नाभि पूरण नहीं करना चाहिए। दोस्तों, नाभि पूरण एक पूरी तरह से सेफ आयुर्वेदिक प्रैक्टिस है, लेकिन कुछ एक ऐसे लोग हैं जिनको इसको नहीं अपनाना चाहिए। ऐसे लोग जिनके अंदर कोई पेट से संबंधित कोई ऐसी बीमारी है जो कि बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड है। उदाहरण के लिए ऐसे लोग जिनके अंदर पेट में अल्सर है, जिनके अंदर एम्बलाइकल हर्निया है, ऐसे लोग जिनके अंदर अपेंडिसाइटिस है, या ऐसे लोग जिनके पेट के अंदर बंद लग गया है या फिर आंतों के अंदर गांठ बन गई है, तो ऐसे लोगों को कभी भी नाभि पूरण नहीं करना चाहिए। इसके अलावा किसी भी इमरजेंसी कंडीशन में, यानी अचानक से अगर बहुत ज्यादा पेन आपको कहीं होने लग गया है या कोई ऐसी कंडीशन हो गई है जिसमें मरीज जो है वो अचानक से बहुत ज्यादा बेचैन है, परेशान है, ऐसे केस में भी आपको नाभि पूरण नहीं करना चाहिए। मुझे उम्मीद है आज का ये वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक शेयर जरूर करें। चैनल पे अगर आप नए हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। इस वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, खुश रहें। धन्यवाद।